हेलो फ्रेंड, अगर आपने महाजेनको में Junior Officer Security के लिए आवेदन किया है या करने वाले हैं तो आप देख लीजिए, वीडियो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, Exam Date क्या है और सिलेक्शन प्रोसेस में कितने एग्जाम लेगा, ये सारा कुछ बताया है वीडियो में। वीडियो बहुत छोटा है, आप चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। तो देखिए, Junior Officer Security के लिए जो उन्होंने आवेदन निकाला है उसकी लास्ट डेट आपको पता है सत्रह फरवरी से पहले आपको ऑनलाइन आवेदन कर देना है, ठीक है। सत्रह फरवरी से पहले आपको ऑनलाइन आवेदन कर देना है। अब आप देख लीजिए इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, किस तरह का ये सिलेक्शन प्रोसेस इन्होंने रखा है, क्या एग्जाम रखा है, ठीक है। तो ये सारा कुछ मैं बता रहा हूं आपको इसमें। इनका देख लीजिए इंपॉर्टेंट कंडीशन है अबाउट सिलेक्शन प्रोसेस, ठीक है। तो ये सिलेक्शन प्रोसेस में इन्होंने तीन एग्जाम रखे हैं। एक ये ऑनलाइन आपका टेस्ट लेंगे और एक फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट होगा पीईटी और एक होगा Psychometric Testing, ठीक है। अब फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट की बात कर लें तो इसमें 800 मीटर की रनिंग इन्होंने मांगी है, ठीक है। और मेल कैंडिडेट के लिए तीन मिनट में पूरा करना है, दस मार्क्स मिलेंगे इसमें, ठीक है। उसी तरह अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको चार मिनट में करना है 800 मीटर की रनिंग और दस मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। अगर आप चार मिनट से ज्यादा एक सेकंड भी होता है तो आपको सात मार्क्स मिलेंगे, ये ध्यान रखिएगा। मेल और फीमेल में चार मिनट में अगर आप कर लेंगे तो आपको दस मार्क्स मिलेंगे। उसी तरह carry weight on shoulder for a distance of sixty metres, ठीक है। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो to carry fifty kilogram weight on shoulder for a distance of sixty metre, sixty metre की डिस्टेंस आपको चलवाई जाएगी पचास किलोग्राम का वजन आपके कंधों पर रख के, ठीक है। तो इसके आपको दस मार्क्स मिलेंगे। और अगर आप फेल हो जाते हैं पचास किलोग्राम का वजन साठ मीटर तक चलने में तो आप नॉट एलिजिबल होंगे, ठीक है। वहीं फीमेल कैंडिडेट के लिए चालीस किलोग्राम का वजन उनके कंधों पर रखा जाएगा, to carry forty kilogram weight on shoulder for a distance of sixty metre. तो इन फीमेल कैंडिडेट बीस किलोग्राम दस किलोग्राम की कटौती की गई है। लेकिन अगर फीमेल कैंडिडेट साठ मीटर चल लेती हैं, चालीस किलोग्राम का वजन अपने कंधों पर रखें तो उनको दस मार्क्स मिलेंगे। लेकिन अगर नहीं चल पाती हैं तो नॉट एलिजिबल हो जाएंगी, एग्जिट कर दिया जाएगा उनको।
अब तीसरा जो टेस्ट है वो to climb and get down on rope of specific height by using hands only, ठीक है, विदाउट यूजिंग लेग्स और foot. To climb and get down on rope of 50 feet height, 15 feet यानी 15 फीट की हाइट पे आपको चढ़ना है रस्सी की सहायता से और उतरना है, ठीक है। इसके 10 मार्क्स मिलेंगे आपको। और अगर आपने हाथ या लात लगा दी तो आपको 7 मार्क्स मिलेंगे। और अगर आप ये नहीं कर पाए तो आप 15 फीट पे अगर नहीं चढ़ पाए और उतर पाए तो आप नॉट एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है। वहीं पर महिलाओं के लिए 13 फीट है, फॉर फीमेल कैंडिडेट 13 फीट हाइट उन्होंने रखी है। अब जो लास्ट इसमें करवाएंगे ये आप, वो सिटअप्स और पुलअप्स है, ठीक है। तो 30 सिटअप्स और 10 पुलअप्स फॉर मेल कैंडिडेट के हैं, 25 सिटअप्स एंड 8 पुलअप्स जो है वो फीमेल कैंडिडेट के लिए हैं। अब देख लीजिए further for department of security guard oblique watchman physical efficiency test include the following. अगर आपने सिक्योरिटी गार्ड या वॉचमैन के लिए आवेदन किया है तो रनिंग 800 मीटर रखी है, ठीक है, 10 मार्क्स की है, 4 मिनट 3 सेकंड इसमें है, 30 सेकंड बढ़ा दिए इन्होंने, ठीक है। और टू कैरी वेट 40 किलोग्राम, 40 किलोग्राम वेट आपको शोल्डर पर रख के 60 मीटर तक चलना है। और to climb and get down on rope of specific height by using hands only, ठीक है। तो ये आपकी 9 फीट की हाइट है इसमें। वहीं सिटअप्स एंड पुलअप्स की बात कर लें तो 20 पुलअप्स और 4 पुलअप्स इन्होंने रखा है 50 सेकंड में, ठीक है, और 10 मार्क्स का है ये। तो ये आप पूरा देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में जो आपको बता रहा हूँ इसका मैंने लिंक भी डाल दिया, पीडीएफ डाउनलोड भी कर लीजिएगा। अब देख लीजिए इसमें जो इनकी और कंडीशन है सिलेक्शन प्रोसेस में वो भी देख लीजिए आप लोग। अब ये तो पता ही होगा कि इसमें मराठी इन्होंने मांगी है, आपको मराठी आनी कंपलसरी है क्योंकि ये महाराष्ट्र के लिए आवेदन है, ठीक है। और लास्ट डेट ध्यान रखिएगा 17 फरवरी है, 17 फरवरी से पहले आपको आवेदन कर देना है इसमें। तो ये आपका था पीईटी। अब candidate must pass all the test mention in physical efficiency test and psychometric test, ठीक है। अब देख लीजिए ये तो फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट का मैंने आपको बता दिया पीईटी का। अब साइकोमेट्रिक टेस्ट की बात करें तो ये आपका ऑनलाइन होगा और इसमें आपकी मेंटल एबिलिटी का चेक होगा, ठीक है। आपकी मेमोरी कैपेसिटी क्या है, आपको कब तक कितना याद रहता है, कितना भूल जाते हैं, और आपकी पर्सनालिटी कैसे, क्या मतलब आप क्या मतलब उसमें यही आपकी पर्सनालिटी से रिलेटेड और आपकी इफिशियंसी क्या है, आपकी मतलब क्षमता क्या है, किसी भी कठिनाई में आप क्या सोच सकते हैं, किस तरह उससे निकलने की क्या संभावना रहती है। तो यही सब आपका है। ये Psychometric Testing है, ये आपका होगा, ऑनलाइन रिटन टेस्ट होगा। तो ये तीन है, online written and physical efficiency test and psychometric test, ठीक है। और ये मार्च में इसकी जो Exam Date है ये मार्च में है, तो ये आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर आपको कोई बुक्स की जरूरत है, अगर आप चाहते हैं कि रिटन टेस्ट के लिए कोई बुक्स, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप वहां से जाके बुक्स देख सकते हैं, ऑनलाइन परचेज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए और आपको लगता है कि इस तरह की जानकारी आपके लिए फायदेमंद है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह जॉब और करियर से रिगार्डिंग धमाकेदार खबर के साथ। जय हिंद, जय भारत।